हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आपका मेरे चैनल Mummy Ki Tasty Recipes में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स आज मैं न्यू रेसिपी लेके आई हूँ और देखिए छठ स्पेशल चल रहा है, तो क्यों ना हम छठ में हम एक अच्छा ऐसा डिश बनाएं जो बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत ही टेस्टी लगता है और वो छठ में ही बनाया जाता है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं ठेकुआ। ठेकुआ बहुत ही टेस्टी होता है और झटपट बन जाता है। तो चलिए मैं ठेकुआ बनाने की तैयारी कर लेते हैं। देखिए मैंने लिया है आधी कटोरी, मैंने यहाँ पे मैंने लिया है आपका नारियल का भूरा। आप देख सकते हैं थोड़ा सा नारियल का भूरा हमने ले लिया है। उसके बाद लिया है मैंने एक कटोरी मैंने लिया है गेहूं का आटा। उसके बाद लिया है मैंने थोड़ा सा गुड़, उसको हम कद्दूकस करके रखेंगे। और मैंने उसके बाद लिया है सौंफ थोड़ा सा, और उसके बाद मैंने लिया है आपका इलायची पाउडर थोड़ा सा, और थोड़ा सा सौंफ पाउडर लिया है। और उसके बाद हम ले रहे हैं देसी घी, इसमें मैं 1-2 चम्मच मैं लूँगी। तो देसी घी से फ्रेंड बहुत ही टेस्टी बनता है, खस्ता बनता है, तो घी आपने ज़रूर डालना है। तो चलिए आगे का कद्दूकस मैंने ले लिया है।
मैंने ले लिया है परात और प्रोसेस कर लेते हैं।
तो चलिए गुड़ का हम सबसे पहले कद्दूकस कर लेते हैं। इससे क्या होगा, जो हमारे जो गुड़ है हम आप तोड़ के भी डालेंगे तब भी उसकी गांठें रहती हैं। तो थोड़ा सा स्मूथ के लिए हम इसको अच्छे से कद्दूकस कर लेते हैं, जिससे ये बैटर में अच्छे से मिक्स हो जाएंगे। तो आपको इस तरीके से गुड़ का कद्दूकस कर लेना है। मैं आपको दिखा भी देती हूँ। आप देखिए इस तरीके से छोटे छोटे पार्टिकल्स आ गए जो आपके अच्छे से बैटर में मिक्स हो जाएगा। तो चलिए पहले हम कद्दूकस कर लेते हैं।
हमारा गुड़ जो है वो अच्छे से गुड़ को
हमने कद्दूकस कर लिया है और आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है। छोटे छोटे पीसेस हो गए जो आराम से हमारे बैटर में मिक्स हो जाएगा। तो चलिए अब मैं जो हमने जितने भी इंग्रेडिएंट्स लिए थे, हमने लिया था एक कटोरी गेहूं का आटा, वो मैं इसमें डाल दूंगी। और हमने लिया था नारियल का भूरा थोड़ा सा, उसको भी हम इसमें मिक्स कर देंगे। और उसके बाद जो मैंने लिया था आपका थोड़ा सा इलायची पाउडर और थोड़ा सा मैंने सौंफ पाउडर लिया था, वो भी हम इसमें मिक्स कर देंगे। एक एक चम्मच आपने लेना है। और इसमें थोड़ा सा हमने सौंफ लिया था, तो वो भी मैं इसमें डाल दूंगी। इससे बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। तो आपको इस तरीके ये हम ऊपर से डालते हैं। हमने पाउडर भी लिया है और नॉर्मल सौंफ भी हमने लिया है, जो थोड़ा सा अच्छा सा क्रंची सा फील होता है। और अब मैं इसमें घी मिला लूँगी, देसी घी मैं यूज़ कर रही हूँ। तो मैंने इसमें कम से कम मैं 2 बड़े चम्मच इसमें देसी घी मैंने मिक्स कर लिया है। देसी घी से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो चलिए अब हम इसको अच्छे से बैटर को मिक्स कर लेते हैं।
आपको इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। बहुत ही इजी होता है फ्रेंड, बहुत ही झटपट बन जाता है। खाने में तो बहुत ही टेस्टी लगता है और छठ में तो सबसे अच्छा जो हमारा रेसिपी होता है वो हमारा ठेकुआ ही बनता है छठ स्पेशल में। तो आज छठ स्पेशल में हम ठेकुआ ही बना रहे हैं और इसको आप किसी भी शेप में तैयार कर सकते हैं। छोटे गोल शेप में बनाना चाहें, लंबे शेप में बनाना चाहें, आप किसी भी शेप में बना सकते हैं। लेकिन मैं लंबे शेप में ही बनाऊंगी क्योंकि लंबे शेप में थोड़ा सा ये अच्छा भी लगता है देखने में। और एक आप बिना डिज़ाइन का भी बना सकते हैं और डिज़ाइन से भी बना सकते हैं। तो देखिए मैंने थोड़ा थोड़ा पानी डाल के आपको इस हिसाब से इसको मिक्स कर लेना है कि ध्यान रखना है ज़्यादा पानी इसमें ना हो, थोड़ा थोड़ा ही करके मिक्स करें। जैसे हम डो गूंदते हैं ना रोटी के आटे के लिए, तो हम देखते हैं कि ज़्यादा गीला ना हो और ज़्यादा टाइट ना हो, थोड़ा स्मूथ हमारा डो हमारा हो कि रोटी हमारी अच्छे से हो। सेम हमें यहाँ पे भी ऐसे ही देखना होता है ठेकुआ बनाने में कि ज़्यादा टाइट और ज़्यादा मतलब रफ ना हो, स्मूथ हमारा जो डो है वो स्मूथ बने, जिससे हमारा ठेकुआ और टेस्टी बने। तो देखिए मैं इस तरीके से थोड़ा थोड़ा मैं अंदाज में पानी ले लेके मैं इसको मिक्स कर रही हूँ। तो चलिए हम इसको पहले अच्छे से मिक्स कर लेते हैं।
तो अब हमने गूंद के इस तरीके से डो तैयार
फिर मैं आपको तैयार कर लिया है और डो आप देख सकते हैं बहुत ही सॉफ्ट और ना ही ज़्यादा हार्ड, बहुत ही स्मूथ हमारा डो बन के तैयार हुआ है। तो चलिए मैं इसको 5 मिनट के लिए हम इसको कवर करके थोड़ा सा हम इसको रख देंगे, जिससे थोड़ा सा हमारा डो जो है स्मूथ हो जाए।
हो चुका है। और अब चलिए कवर हटा लेते हैं।
मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए हमारा डो जो है हमारा बहुत ही बढ़िया हमारा तैयार हो चुका है। तो चलिए हम प्रोसेस कर लेते हैं आगे ठेकुआ बनाने की। तो इस तरीके से आपको थोड़ा थोड़ा गोला लेना है। आप सबको इस तरीके से थोड़ा थोड़ा करके हम गोला तैयार कर लेते हैं।
ये अब आपको इस तरीके
गोले को थोड़ा सा लंबे में हाथ से इस तरीके से आपको प्रेस करके उसको लंबा शेप देना है। और इस तरीके से देखिए आपका जो ठेकुआ है वो बनके तैयार हो गया है। तो चलिए हम इस तरीके से सारे शेप हम तैयार कर लेते हैं। अभी हम इसको हमने इस तरीके से लंबे में इसको हमने बना के रखा है। फिर इसके बाद हम इसमें डिज़ाइन भी देंगे। आप चाहे तो इसमें डिज़ाइन भी दे सकते हैं और प्लेन भी बना के रख सकते हैं आप। तो चलिए मैं इसी तरीके से देखिए सारे तैयार कर लेती हूँ। मैं आपको फिर से एक बार दिखाती हूँ। जो हमने डो लिया था थोड़ा सा, हमने उसको इस तरीके से गोल करके गोला बनाया और उसी को आपको हाथ में घुमा घुमा के आपको थोड़े से उसको लंबे शेप में तैयार कर लेना है फ्रेंड। तो देखिए इस तरीके से हमारा तैयार हो गया हमारा ठेकुआ।
और इस तरीके से हम सारा बना लेंगे। फ्रेंड, इसमें आप चाहें तो आप ड्राई फ्रूट्स भी मिला सकते हैं, बादाम है, पिस्ता है, किशमिश है, आप जितना कुछ मिलाएंगे उतना ये टेस्टी बनेगा। नारियल कच्चे भी आप काट के इसमें डाल सकते हैं। मैंने तो नारियल का भूरा डाला है थोड़ा, आप इसमें नारियल कच्चा भी डाल सकते हैं। जितना कुछ आप इसमें डालेंगे उतना हमारा ठेकुआ जो है वो बहुत ही टेस्टी बनता है। तो चलिए मैं इस तरीके से सबसे पहले तो मैं सारे ठेकुआ जो शेप है हम देके तैयार कर लेते हैं।
देखिए हमारा जो है इनको।
ठेकुआ का हमने शेप में इस तरीके से देके हमने तैयार कर लिए हैं। सारे हमारे ठेकुआ के हमारे शेप में अब तैयार हो चुके हैं। तो चलिए अब मैं आगे का प्रोसेस कर लेती हूँ। और मैंने परात में थोड़ा सा घी मैंने इस तरीके से मिला लिया है और हम इसको एक एक करके हम इसको घी में इसको इस तरीके से प्रेस करेंगे और इसको हम शेप दे रहे हैं थोड़ा सा। आपको देखिए बिल्कुल, क्योंकि घी आपको इसमें मिलाना है क्योंकि घी से थोड़ा सा खस्ता और टेस्टी बनता है और अच्छा शेप में भी हमारा देखिए तैयार हो गया। इस तरीके से हमने अपना जो ठेकुआ है फाइनली हमारा अभी ये शेप तैयार है। अब मैं इसमें आगे डिज़ाइन भी करूँगी। अगर आप बिना डिज़ाइन के करना चाहें तो बिना डिज़ाइन के आप इसको इस तरीके भी आगे आप तल सकते हैं। तो देखिए हम इस तरीके से सबको घी में प्रेस करके हम तैयार कर लेते हैं। थोड़ा सा घी आपको मिलाना होता है और बस थोड़ा हाथ से आपको इस तरीके से उसको प्रेस करके थोड़ा सा उसको आपको थोड़ा इसको डिप कर लेना है। देखिए इस तरीके से प्रेस करके हमारा शेप तैयार हो गया है। थोड़ा सा चौड़े में हो जाता है। तो ये हमारा हमने इस तरीके से ठेकुआ का शेप दे दिया है। तो चलिए अब मैं सारे जितने हमने बना के रखे थे सबको हम इस तरीके से शेप दे के तैयार कर लेते हैं। हमने फाइनली ठेकुआ का शेप दे के हमने तैयार कर लिया है और आप देख सकते हैं हमने इस तरीके से आगे जो हमने नोकीला शेप दिया है फ्रेंड, ये हमारी पहचान होती है कि ठेकुआ का यही होता है। मैंने पहले भी वीडियो में आपको खजूरी मैंने दिखाया था, तो खजूरी और ठेकुआ में यही अंतर है कि दोनों के शेप में अंतर होता है और इसके आपको इस तरीके से नोकीला आपको आगे शेप दिया जाता है और वो चीनी का होता है, ये बिना चीनी का है और ये भी बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। जब आपका ये फाइनली अभी तैयार होगा मैं आपको आगे का प्रोसेस दिखाऊंगी आपको। और हमने घी के साथ इसको इस तरीके से और थोड़ा स्मूथली हमने तैयार कर लिया है। और दूसरा एक ये भी टिप दूंगी, घी से हम इसलिए और करते हैं कि जिससे आपका ये चिपके नहीं जब आप इसको तलेंगे। तो चलिए मैं इसको आगे अब प्रोसेस कर लेते हैं हम इसको तलने का।
देखिए मैंने अब रख दिया है गैस पे और हमारा पैन जो है अब गर्म हो रहा है और मैंने इसमें रिफाइंड का मैं यूज़ कर रही हूँ फॉर्चून ऑयल। तो देखिए हमने रिफाइंड ऑयल भी डाल दिया है और चलिए अब ये जैसे गर्म होगा हम आगे प्रोसेस कर लेंगे तलने का।
हमारा ऑयल गर्म हो चुका है। तो चलिए अब हम ठेकुआ को तलने का प्रोसेस कर लेते हैं। अब आपको इस तरीके से एक एक करके आपको इसमें डाल देना है पैन में और देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। और जब तलने के बाद तो और भी अच्छा लगेगा देखने में।
बहुत ही डिफरेंट, बहुत ही यूनिक लगता है इस शेप में। तो इस तरीके से आपको इसको तल लेना है। और आपने इसको थोड़ा बैक साइड फ्रंट साइड दोनों ही आपने चला चला के इसको तलना है, जिससे कोई भी साइड हमारा कच्चा ना रहे। और बिल्कुल इसको आपको रेड में आप एकदम रेड कलर आ जाना चाहिए तब तक आपको इसको तलना है, क्योंकि जितना गाढ़ा कलर होगा उतना ये देखने में अच्छा लगता है और अच्छे से पक भी जाता है। तो देखिए कितना अच्छा हमारा तल रहा है और बहुत ही बढ़िया लग रहा है। कलर भी देखिए कितना बढ़िया कलर आया है, बहुत ही टेस्टी नज़र आ रहा है। तो चलिए मैं इस तरीके से मैं इसको तल लेती हूँ और मैं आपको गया है अब ठेकुआ।
फाइनली देखिए हमारा तल दिखाती हूँ।
आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया कलर, बहुत ही बढ़िया रेड कलर में हमारा ये तला है। तो चलिए अब मैं इसको इस तरीके से मैं इसको छन के थोड़ा सा निकाल लिया मैंने। आप चाहें तो टिश्यू पेपर भी रख सकते हैं। देखिए मैंने इसमें डिज़ाइन नहीं दिया, बिना डिज़ाइन का बनाया मैंने, तब भी बहुत ही बढ़िया, बहुत ही टेस्टी हमारा तल के तैयार हुआ है। इस तरीके से मैं सारे जो ठेकुआ है मैं इनको तेल से बाहर निकाल लूँगी। तो चलिए और जो हमने अभी रखे हुए हैं उसको भी सबको हम तल लेते हैं अच्छे से।
देखिए फाइनली हमारा जो ठेकुआ है गेहूं आटे का बनके तैयार हो गया है और बहुत ही टेस्टी बना है, बहुत ही बढ़िया कलर आया है फ्रेंड। बिल्कुल ज़्यादा टाइम नहीं लगता है और आप इसको झटपट बना के तैयार कर सकते हैं। ज़रूर बनाएं छठ में इस रेसिपी को। कैसी बनी है आपकी ठेकुआ ज़रूर मेरे चैनल के कमेंट सेक्शन पे बताइएगा। तो अगर आपको मेरी रेसिपी भी पसंद आई हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा फैमिली और फ्रेंड में। चैनल अच्छा लगा हो तो प्लीज़ फटाफट लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा, पास में जो बेल बटन है उसको भी प्रेस कर दीजिएगा, आपको नोटिफिकेशन आ जाए। मैं इसी तरीके से टेस्टी टेस्टी रेसिपी लेके आती रहूँगी। तो चलिए मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ, नेक्स्ट रेसिपी के साथ मिलती हूँ। तब तक take care, bye, thank you for watching friends.